नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सुप्रियो दत्ता, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है मेरा चैनल Homeo Care Tips पे। तो दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं Thuja के विषय में। Thuja जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक ड्रग है। तो आज हम लोग इसी दवा के विषय में बात करने वाले हैं कि इस दवा को हम लोग कहाँ और किन किन साइन एंड symptoms पर अपना यूज़ में ले सकते हैं। तो बने रहे अंत तक इस वीडियो के साथ, पूरी जानकारी मिलने वाला है। बट उससे पहले आप सभी से निवेदन है कि अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। दोस्तों होम्योपैथी आज अगर इतना फेमस हुआ है तो उसका कारण है Thuja, और वो कारण था दोस्तों वाट यानी मस्सा। तो दोस्तों ये वाट की एक बेहतरीन मेडिसिन है और इसका जो वाट होता है फेस की इस पर्टिकुलर रीजन में होता है और हाथों की जो लाइंस होते हैं दोस्तों उस लाइंस के ऊपर इसका वाट ज़्यादातर आता है दोस्तों। और देखने पर एकदम फूल गोभी यानी आपको एकदम कॉलीफ्लावर जैसा आपको दिखेगा दोस्तों, एकदम एक एक करके बहुत सारा गुच्छा एक साथ मिलाकर इसका एक वाट बनता है। तो दोस्तों कहने का मतलब आपका शरीर में किसी भी तरह का वाट क्यों ना हो दोस्तों, आपको Thuja से ही ट्रीटमेंट अपना स्टार्ट करना है। तो दोस्तों Thuja 200 चार बूंद करके हफ्ता में एक बार ले लीजिए, तो फिर दोस्तों आपका किसी भी तरह का वाट क्यों ना हो दोस्तों, आपका वाट एकदम जड़ से ठीक हो जाएगा। दोस्तों ये सेंसिटिव पीनस ग्लांस की एक बहुत ही अच्छी दवा है। बहुत लोग ऐसा होता है जिन लोगों का अपना पीनस की ग्लांस यानी हेड ऑफ द पीनस या फिर सबसे सामने का जो पार्ट होता है वहाँ टच करने पर तेज़ झंझनाहट सी फील होता है, एकदम डिस्कम्फर्ट सा फील होता है। दोस्तों ये जो सेंसिटिविटी होता है इसे कम करना पीनस की ग्लांस में बहुत ही ज़रूरी होता है, नहीं तो दोस्तों एक लड़का को अपना मैरिड लाइफ या फिर सेक्सुअल एक्टिविटी को स्टार्ट करने में काफ़ी दिक्कतें आता है। दोस्तों मैं डीप में नहीं जाऊँगा दोस्तों इस टॉपिक पर ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो बहुत जल्द लेकर आऊँगा। तो दोस्तों अगर आपको इस तरह का तेज़ झंझनाहट या फिर सेंसिटिविटी फील होता है अपना पीनस की ग्लांस पर, तब फिर दोस्तों आप Thuja 30 चार चार बूंद करके दिन में दो बार ले लीजिए, कुछ दिन कंटिन्यू ले लीजिए दोस्तों। तो फिर इस आपके इस तरह का जो सेंसिटिविटी जो बढ़ गया है या फिर आपका शुरू से ही इस तरह का सेंसिटिविटी आपका पीनस की ग्लांस में है दोस्तों, एकदम जड़ से ठीक हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों ये न्यूरोफाइब्रोमा का भी एक बहुत ही अच्छी दवा है। न्यूरोफाइब्रोमा क्या होता है कि आपने देखा होगा बहुत सारे लोग ऐसा होता है जिन लोगों का शरीर में एक साथ बहुत सारे गांठें हो जाता है, एकदम शरीर में आप कहीं भी उन लोगों का देखेंगे तो उनका शरीर में आपको गांठें ही गांठें दिखने को मिलेंगे। तो फिर दोस्तों अगर आपको अपना शरीर में इस तरह के गांठें बहुत सारे एक साथ डेवलप होते हुए दिख रहा है तो फिर दोस्तों आप अलर्ट हो जाइए और आपका नज़दीक में जो Best होम्योपैथ है उनसे संपर्क करें। और दोस्तों इसका ट्रीटमेंट आप घर पर खुद बिल्कुल ना करें, क्योंकि दोस्तों ये एक हेरिडिटी डिजीज़ है, ये फादर टू सन चलता है। तो दोस्तों Thuja जो है ये न्यूरोफाइब्रोमा की भी एक बहुत ही अच्छी दवा है दोस्तों। दोस्तों ये फीमेल्स के लिए भी एक बहुत ही अच्छी दवा है। अगर किसी फीमेल पेशेंट का लेफ्ट ओवरी का रीजन में दर्द हो रहा हो, चाहे वो प्रॉब्लम कुछ भी हो, चाहे वो ओवरी में सिस्ट हो या फिर फॉलिकल्स हो या फिर पीसीओडी का केस हो, तो दोस्तों दर्द अगर लेफ्ट ओवरी का रीजन में अगर आपको हो रहा है तब फिर दोस्तों आप Thuja 200 चार बूंद करके हफ्ता में एक बार ले लीजिए, तो फिर दोस्तों आपका इस तरह का जो दर्द हो रहा है लेफ्ट ओवरी का रीजन में ये ठीक हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों इसका अगला सिम्टम है कान पर। अगर किसी पेशेंट का अगर कान से पस निकल रहा है या फिर कुछ वाटरी टाइप कुछ फ्लूइड निकल रहा है जिसमें से काफ़ी बदबू आ रहा है, और इसी के साथ दोस्तों अगर कान का इस पर्टिकुलर रीजन में, ये वाले रीजन में दोस्तों अगर अगर स्वेलिंग हो गया हो, एकदम फुल गया हो, दर्द है अगर पेशेंट को, तो फिर दोस्तों आप Thuja 200 चार बूंद करके हफ्ता में एक बार ले लीजिए दोस्तों। आप इस तरह का जो कान जो फूल गया है, स्वेलिंग हो गया है या फिर कान से जो पस निकल रहा है एकदम जड़ से ठीक हो जाएगा दोस्तों।
दोस्तों, जिन पेशेंट को खाना खाने का बाद ही हमेशा मोशन लगता है, एकदम डेली रूटीन से बन गई है कि खाना खाने का ठीक बाद ही उनको लैट्रिन जाना पड़ता है, चाहे वो रीज़न अल्सरेटिव कोलाइटिस का हो या फिर इरिटेबल बॉल सिंड्रोम हो या फिर कुछ और हो, अगर खाना खाने का ठीक बाद अगर आपको लैट्रिन का जो अर्जिंग है आपको बन जाता है, तो फिर दोस्तों आप Thuja 30 चार चार बूंद करके आप दिन में दो बार ले लीजिए, तो फिर दोस्तों आपके इस तरह का जो ये जो लैट्रिन का जो आपको अर्जिंग जो आपको खाना खाने का बाद बन जाता है ये ठीक हो जाएगा दोस्तों। इसी के साथ बोलना चाहूँगा दोस्तों, सल्फर और एलोसॉकेट्रिना भी जो दवा है दोस्तों, ये भी इस पर्टिकुलर सिम्टम में लिया जा सकता है दोस्तों। दोस्तों Thuja एक एंटी कैंसर दवा है। अगर किसी को कैंसर हो गया है और अगर उसका केस अगर आप ले रहे हो और बीइंग ए डॉक्टर अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि उस पर्टिकुलर पेशेंट को कौन सी मेडिसिन देनी चाहिए, तब फिर दोस्तों ऐसी परिस्थिति में आप हमेशा Thuja के बारे में सोचिए। You can start with Thuja with ten M potency, ताकि जो मिटोसिस सेल डिवीजन होता है ये वहीं का वहीं रुक जाए, यानी कैंसर जो है ये आगे फैलने से रुक जाए। और एक बार कैंसर आगे फैलने से रुक जाए तब फिर दोस्तों आप आराम से पेशेंट का हिस्ट्री जान सकते हो, पेशेंट का कॉन्स्टिट्यूशन जान सकते हो, पेशेंट के घर वालों से आप काउंसलिंग कर सकते हो और आपको जो मेडिसिन ठीक लगता है वो मेडिसिन आप दे सकते हो। लेकिन दोस्तों कैंसर को जो है पहले रोक देना बहुत जरूरी होता है। तब फिर दोस्तों आप Thuja टेनम से स्टार्ट कीजिए ताकि कैंसर जो है ये वहीं का वहीं रुक जाए दोस्तों। दोस्तों ये स्टाइज यानी हम लोग हिंदी में इसे बिल्ली कहते हैं, ये बिल्ली का भी एक बहुत ही अच्छी दवा है दोस्तों। जिन लोगों का आंख में बार बार इस तरह का बिल्ली निकल जाता है तो फिर दोस्तों इस तरह के केसेस में भी हम लोग Thuja को अपना यूज़ में ले सकते हैं। Thuja 200 चार बूंद करके हफ्ता में एक बार ले लीजिए, तब फिर दोस्तों आपके इस तरह का आंख में जो बार बार जो स्टाइज निकल जाता है ये ठीक हो जाएगा दोस्तों। इसका और एक अच्छी मेडिसिन है, उसका नाम है स्टेबिसेग्रिया। आप अगर आप चाहते हो तो उसको भी आप ले सकते हो दोस्तों। दोस्तों ये क्रॉनिक इंसोम्निया की एक बहुत ही अच्छी दवा है। अगर आपको बहुत ज़्यादा टेंशन रहता है अपने एग्ज़ाम को लेकर हो या फिर अपना जॉब को लेकर हो, और अगर इसी कारणवश अगर आपको रात को नींद नहीं आती है ठीक से, तब फिर दोस्तों आप Homeopathic medicine कॉफ़ी या क्रूडा को अपना यूज़ में ले। लेकिन दोस्तों अगर आपको कोई टेंशन नहीं रहता है, आप हर दिन रात को दस बजे बिस्तर पर जाते हो, लेकिन आप बहुत ट्राई करते हो किसी तरह की आपको रात को नींद आ जाए, लेकिन आपको नींद जो है वो आता ही नहीं है दोस्तों। रात के दो से तीन बज जाता है लेकिन आपको नींद नहीं आता है दोस्तों। अगर इस तरह का सिचुएशन है दोस्तों आपका लाइफ में, तब फिर दोस्तों आप Thuja 200 चार चार बूंद करके हफ्ता में एक बार ले लीजिए, तो फिर दोस्तों आपके इस तरह का जो इंसोमेनिया हो गया है एकदम जड़ से ठीक हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये था इसका कुछ गाइडिंग symptoms. अब हम लोग बात करते हैं Thuja का कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में कि Thuja का जो पेशेंट होता है वो दिखता कैसा है। तो दोस्तों Thuja का पेशेंट बहुत ज़्यादा चिली रहता है, थोड़ा सा ठंड गिरने पर दोस्तों इन लोगों को बहुत ज़्यादा ठंड लगता है दोस्तों। इन लोगों का हाथ पैर जो है दोस्तों ठंड के मारे कांपने लगता है, एकदम शिवरिंग करने लगता है दोस्तों। और इसी के साथ दोस्तों इन लोगों का फेस एकदम ऑयली रहता है, आपको देखने पर ऐसा लगेगा कि इसका जो पेशेंट है शायद फेस पर ऑयल लगा कर क्लिनिक पर आया है दोस्तों। बट इन लोगों का हाथ पैर का जो स्किन होता है वो बिल्कुल ड्राई होता है। और इसी के साथ दोस्तों इन लोगों का हाथ पैर नॉर्मल रहता है, बट इन लोगों का पेट जो होता है दोस्तों एकदम फुला फुला भरा भरा सा होता है दोस्तों। दोस्तों Thuja का पेशेंट का जो प्रॉब्लम होता है वो हमेशा 3 पीएम और 3 एम के बाद ही दोस्तों ज़्यादातर बढ़ते हुए देखा गया है। और इसी के साथ दोस्तों इन लोगों का जो आइडियाज़ होता है वो बिल्कुल फिक्स रहता है। अगर Thuja का पेशेंट ठान लेता है कि इसको कोई काम करना है तब फिर दोस्तों वो हर हाल में वो काम करके ही मानता है। आप उनको लाख समझाएंगे कि ये काम नहीं करना है, ये गलत काम है, लेकिन दोस्तों वो जो है आपका एक नहीं सुनेगा दोस्तों। इस तरह का दोस्तों मानसिकता होता है Thuja का पेशेंट में।
और इसी के साथ दोस्तों इन लोगों को चाय कॉफ़ी पीना बिल्कुल पसंद नहीं होता है, क्योंकि दोस्तों चाय कॉफ़ी पीने के बाद जो है इन लोगों का प्रॉब्लम्स बढ़ जाता है। और इसी के साथ इन लोगों का म्यूज़िक जो होता है, किसी भी तरह का म्यूज़िक क्यों ना हो दोस्तों, आप अच्छा म्यूज़िक भी अगर बजाएंगे तो दोस्तों इन लोगों को म्यूज़िक बिल्कुल पसंद नहीं होता है, क्योंकि म्यूज़िक सुनने से दोस्तों इन लोगों को रोना आता है। तो फिर दोस्तों इस तरह का होता है Thuja का कॉन्स्टिट्यूशन। तो दोस्तों ये था एक शॉर्ट वीडियो अबाउट Thuja. तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आएगी और मेरा वीडियो आपके लिए लाभकारी साबित होगी। इसी तरह मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरा YouTube channel Homeo Care Tips को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। और अगर इस टॉपिक से रिलेटेड अगर आपको मुझसे और कुछ जानकारी चाहिए तो फिर आप मुझसे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मैं मेरा व्हाट्सअप नंबर और ईमेल आईडी दोनों वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो चलिए दोस्तों, thank you very much for being the part of my video and have a good day.